एक बात है जो मुझे आज तक समझ में नहीं आई। nalanda विश्वविद्यालय ना तो किसी राजा का महल था और ना ही किसी धर्म का बड़ा मठ, फिर भी BAKHTIYAR KHILJI ने उसको पूरी तरह से ध्वस्त कर दिया। हजारों निहत्थे बुद्धिस्ट और ब्राह्मण लोगों को मौत के घाट उतार दिया जो वहाँ पे विद्या ग्रहण करने आए थे। शायद BAKHTIYAR KHILJI को यह डर था कि BAKHTIYAR KHILJI के द्वारा की गई करतूतों को ये लोग इतिहास में लिखेंगे और इतिहास में उसका नाम खराब तरीके से लिया जाएगा। ये कहानी 800 साल पुरानी, जब सेंट्रल एशिया से एक इन्वेटर भारत में आया था और अपने रास्ते में पड़ने वाली हर चीज़ को तबाह कर दे रहा था, चाहे वो मंदिर हो, राजा का बड़ा साम्राज्य हो या फिर उसकी पसंद की कोई चीज़। वो हर उस चीज़ को लूट रहा था जो उसको पसंद आ रही थी और जिस चीज़ को लूटा जा सकता था। बट आज भी ये मिस्ट्री बनी हुई है कि इसने nalanda पे क्यों अटैक किया। That's one minute. Vande Mataram.